दोस्तों देश के सबसे बड़े पद पर विराजमान प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी को आज कोन नहीं जानता। वो हमारे देश में ही नहीं बलकि विश्व के एक पॉपुलर नेता की छवी बनाने में काम्याब रहे हैं। दोस्तों आपको पता ही होगा कि बचपन में मोदी जी रेल्वे स्टेशन पर चाई बेचा करते थे। लेकिन आपको पता है कि चाई बेचने वाले मोदी जी प्रधान मंत्री कैसे बने। दोस्तों आज हम इस वीडियो के जरिये जानेगे मोधी जी के जन्म से लेकर पी एम बनने तक का सफर। कैसे वो कठिन से कठिन परिस्थिती का सामना करके यहां तक पहुँचे है। वीडियो बहुत ही इंट्रेस्टिंग होने वाली है इसलिए लास्ट तक जरूर बने रहे। जिसके बाद दूसरे नमबर पर है अमरित भाई मोधी। तीसरे नमबर पर खुद पी-म नरेंद्र मोधी आते हैं। चौथे नमबर पर प्रहलाद मोधी और पाँचवे नमबर पर सबसे छोटा भाई पंकज मोधी। उसके अलावा उनकी एक बहन भी है जिनका नाम वसंती बेन है। मोधी जी को बचपन में नरिया कहकर पुकारते थे। मोधी जी के पिता रेलवे स्टेशन पर चाय की दुकान लगाते थे, जिसमें मोधी जी भी अपने पिता की दुकान पर उनका हाथ बटाया करते। मोदी जी बच्चपन से ही कुछ अलग थे, वो दूसरे बच्चों की तरह नहीं थे, उन्हें बच्चपन से ही देशभक्ती के लिए काम करना बहुत पसंद था 1962 में भारत चीन युद्ध के दौरान मोदी जी ने ट्रैन में जा रहे सभी फौजियों को चाय पिलाई थी और 1965 के भारत पाकिस्तान युद्ध के समय भी मोदी जी ने वहां से गुजर रहे सैनिकों को चाय पिलाई थी मोदी जी ने गुजरात के वडनगर के ही भगवत आचार्य नारायन आचार्य स्कूल से अपनी पढ़ाई की शुरुवात की थी और वो पढ़ाई में एवरेज छात्र में आते थे मोदी जी को बचपन में एक्टिंग का बहुत सोख था इसलिए वो स्कूल के बाद विवाद नाटकों में भाग लेते और इनाम भी हासिल करते थे वो NCC में भी शामिल हुए मोदी जी बचपन से ही निडर व्यक्ती थे आपको जानकर हैरानी होगी की मोदी जी ने एक दिन तालाब से एक मगरमच का बच्चा पकड़ कर अपने घर ले आए थे बाद में मा के समझाने पर उसे वापस तालाब में छोड़ाए मोदी जी बचपन में साधू संतों से बहुत प्रभावित थे और बचपन से ही सन्यासी बनना चाहते थे सन्यासी बनने के लिए मोदी जी ने स्कूल की पढ़ाई छोड़ दी और बाद में घर से भाग गए इस दोरान वो पश्चिन बंगाल के राम कृष्णा आश्रम सहित कई जगहों पर घुमे मोदी जी बचपन से ही आरेसेस को पसंद करते थे और उसमें जुड़े भी थे 1958 में दीपावली के दिन गुजरात आरेसेस के पहले प्रांत प्रचारित लक्षमन रावय मांदार वकील साहब ने नरेंद्र मोदी को बाल स्वयन सेवक की शपत दिलाई थी मोदी जी बहुत ही महनती कार्य करता थे वो आरेसेस के बड़े शिबिरों के आयोजनों में मेनेजमेंट का काम करते थे आरेसेस नेताओं के ट्रैन और बस में रिजर्वेशन का जिन्मा उन्हीं के पास होता था मोदी जी कई महीने तक तो हिमाले में साधुओं के साथ भी रहे वापस आने पर उन्होंने सन्यासी जीवन त्यागने का फैसला किया और अपने भाई के साथ मिलकर अहमदाबाद के कई स्टेशनों पर चाय की दुकान लगाई हर परेशानी का सामना करते हुए चाय बेची 18 साल की उम्र में मोदी जी की माने गुजरात के उज़ा नस्दीक ब्रहमनवाडा गाउ में रहने वाली जशुदाबेन से मोदी जी की शादी करवा दी विवा के बाद मोदी जी घर छोड़कर संध प्रचारक बन गए कुछ लोगों का कहना है कि वो शादी के तीन साल बाद तक अपनी बीवी के साथ रहे वही कुछ लोगों का कहना है कि मोदी जी अहमदाबाद संध मुख्यालय में रहते थे और वहां के सारे छोटे छोटे कार्य करते थे जैसे सफाई करना चाय बनाना और बुजुर्ब नेताओं के कपड़े धोने जैसा काम किया करते थे वो हर काम से पहले अपनी मा का आशिरवाद लेने जरूर घर जाते थे 2014 का लोकसभा चुनाव जीतने के बाद भी सबसे पहले वो अपनी मा का आशिरवाद लेने उनके पास गए संध में रहते हुए कुर्टे की बाई छोटी करवाली ताकि वो ज्यादा खराब ना हो जो वर्तमान में मोदी ब्रांडी कुर्टा के नाम से मशूर है 1975 में जब इंदिरा गांधी ने कई राजनीतिक कारणों की वजह से राज्यों में आपातकाल लगा दिया था उस वक्त भी मोदी जी सरदार के रूप में पुलिस से चुपकर सरकार की गलत नीतियों का विरोध करते रहे मोदी जी बहुत ही महनती कार्य करता थे RSS में उनके कार्य को देखकर उन्हें बहुत ज्यादा सम्मान मिलने लगा वो स्वामी विवेकानन से बहुत ज्यादा प्रभावित थे उन्होंने गुजरात में स्वामी विवेकानन युवा विकास यात्रा भी निकाली थी मोदी जी शुद्ध शाकाहारी है मोदी जी 18 घंटे काम करते हैं और कुछ ही घंटे सोते हैं वो समय के बहुत पाबंध है। लालकृष्ण अडवानी को मोदी जी का राजनीतिक गुरु माना जाता है। 1990 के दौरान मोदी जी ने अडवानी की सोमनात से अयोध्या रथ्यात्रा में बड़ी भूमिका निभाई। इससे प्रभावित होकर बीजेपी के बड़े नेताओं ने मोदी जी को अपनी पार्टी में शामिल कर लिया। और वो पार्टी के लिए बहुत ही मेहंत और लगन से काम करते रहे। 1985 में गुजरात की विधान सभा चुनाव में बीजेपी पार्टी को बहुमत हासिल हुआ। मोदी जी की शंकर सिंह बाधेला से कुछ नाराजगी हो गई। जिसकी वजह से शंकर सिंह बाधेला ने इस्तीफा दे दिया। और केशव भाई को गुजरात का मुख्यमंत्री बना दिया। और मोदी जी को दिल्ली बुलाकर केंद्रिय मंत्री का काम सोक दिया। धीरे धीरे केशव भाई की तबियत खराब रहने लगी और चुनाव में पार्टी की कई सीटे भी हार गए। इसके बाद बीजेपी ने अक्टूबर 2001 में मोदी जी को गुजरात का मुख्यमंत्री बना दिया। मोदी जी ने गुजरात में विकास किया, हर जगह बिजली और पानी की विवस्था की और एशिया का सबसे बड़ा सोलर पार्क गुजरात में बनाया। 2002 में होने वाले गुजरात के गुधरा कांड में मोदी जी का नाम जोड़ा गया। फिर इसके लिए New York Times ने मोदी जी को जिनमेदार ठहराया। गुधरा कांड गुजरात की गुधरा शहर में 27 फरवरी 2002 को हुआ था। गुधरा शहर में रेलवे स्टेशन पर साबर मती ट्रैन के S7 कोच में आग लगा दी गई थी। जिसमें 69 लोगों की जान चली गई। इसके बाद गुजरात में जगह जगह पर सामप्रदायक दंगे शुरू हो गए। और 28 फरवरी 2002 को गुजरात के कई इलाकों में दंगों ने भयंकर रूप ले लिया और बरासों से ज्यादा लोग मारे गए। उसके बाद सुप्रीन कोर्ट ने इस दंगों की जाच के लिए स्पेशल कमिटी बनाई। कमिटी ने पूरी जाच परताल की और 2010 में सुप्रीम कोर्ट ने कमिटी की जाच के आधार पर फैसला सुनाया। फैसले में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि कमिटी को दंगों में कहीं भी मोदी जी का कोई हाथ नहीं मिला। मोदी जी ने गुजरात में मंदिरों पर सरकारी काइदे कानून के खिलाफ बनाए गए सभी कानून तुरवा दिया इसके बाद मोदी जी की लोक प्रियता गुजरात में इतनी बढ़ी की लगातार चार बार मोदी जी गुजरात के मुख्यमंत्री रहे 2013 की केदारनाथ आपदा में शतिग्रस्थ हुए केदारनाथ मंदिर के पुनरनिर्मान के लिए केंद्र सरकार से मोदी जी ने मांग की लेकिन उस वक्त कॉंग्रेस सरकार ने मना कर दिया मोदी जी की अच्छी नीतियों को देखते हुए भाजपा सरकार ने 2014 में लोग सभा चुनाव में मोदी जी को प्रधान मंत्री के रूप में चुनाव के लिए मोदी जी ने सोशल मीडिया का भी खूब इस्तिमाल किया और अपनी मेहंट और लगन के बलपर भाजपा पार्टी को भारी बहुमत से जीत दिलाई 26 मई 2014 को दिल्ली के राश्ट्रपती भवन में मोदी जी ने भारत के सर्वोच नेता प्रधान मंत्री पद की शपत ली मोदी जी भारत के पंद्रहवें प्रधान मंत्री बने लोगों के लिए वो इतने पॉपुलर नेता बन गए कि दोबार अभी बीजेपी पार्टी को ही बहुमत के साथ जीत मिली और 30 मई 2019 को दूसरी बार भारत के प्रधान मंत्री बने दोस्तों आपको क्या लगता है 2024 चुनाव में कौन जीतेगा कमेंट में जरूर बताइए वीडियो पसंद आया हो तो एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें मिलते हैं ऐसी ही इंटरस्टिंग वीडियो में